मेरे कोविट पॉजिटिव का डे फाइव मेरे ट्रीटिंग फजेशन डॉक्टर रिजवान उपल ने एक बड़ी सबरदस्त एक्साइज मुझे बताईए जो सब करोना पेशिंट्स को चाहे आपको ब्रीधिंग प्रॉब्लम हो रहा है चाहे नहीं हो रहा आपने तर्स पैटता है और वहां वो ऐसा बल्गम पैदा करता है जो कि ग्लूई होता है गोंद के तरह होता है जो स्टिक कर जाता है और गड़ जाए उसके मिदार तो यह रेस्परिट्री प्रॉब्लम करता है और बात डेथ तक चली जाती है उसको उसका हल किया है यह के साथ छड़के के साथ सांस को बाहर निकालना है ऐसे में हो सकता है कुछ बर्गम भी आपका निकले जिसको आपने क्लीन करते रहना है लेकिन शायद वो नीचे कौने में कहीं छुपावा कोई उसके जर्रात होंगे वो भी निकलने जरूरी है है कि सो ऐसे है कि अजये कि अचा ये जो आप इस वक्त दस्वीरों में देख रहेंगे भी प्रोणे के तक याज़ है पूजिशन है जो कि हॉस्पिटल में कराई जाती है लेकिन मैं जो आपको बता रहा हूँ यह उसके एक फॉर्म है यह आप इसको चेस्ट की फिजियो कह सकते हैं चेस्ट की ब्रीधिंग एक्साइज कह सकते हैं लेकिन पूजिशन इसमें भी आपने अपने चेस्ट के बल ले चोड़े यह जुरूर फॉर्वर्ट कीजिए इस तमाम उन बहन भाईयों को जो जो वाइरस का शिकार इस वक्रोना का प्रीधिंग प्राब्लम नहीं भी है तब भी एक्सराइज बहुत इफेक्टिव बहुत जुरूरी है फ्रोनिंग प्यारो एन आई एंजी